वेलकम बैक फ्रेंड्स। मित्रों, यह क्वेश्चन UPSC CSAT 2021 का है। आइए इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। There are six persons arranged in a row. एक पंक्ति में छह व्यक्ति हैं। Another person has to shake hands with three of them so that he should not shake hands with two consecutive persons. एक अन्य व्यक्ति को एक अन्य व्यक्ति को उनमें से तीन व्यक्तियों से इस प्रकार हाथ मिलाना है कि वह दो लगातार व्यक्तियों से हाथ नहीं मिलाएगा। In how many distinct possible combinations can the handshakes take place? ऐसे कितने डिस्टिंक्ट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस में, ऐसे कितने भिन्न संभाव्य संयोजनों में हाथ मिलाए जा सकते हैं। देखिए मित्रों, कैसे इस क्वेश्चन को हम लोग बनाएंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि छह व्यक्ति एक रो में है, छह व्यक्ति एक पंक्ति में है। देखिए ये है आपका one two three four five six. ये छह व्यक्ति मित्रों एक पंक्ति में है, एक रो में है। एक और व्यक्ति है जिसको इन सभी व्यक्तियों में से तीन व्यक्ति से हाथ मिलाना है। वह इस प्रकार हाथ मिलाएगा कि दो लगातार व्यक्तियों से हाथ नहीं मिले। अब देखिए, व्यक्ति एक से हाथ मिलाए, उसके बाद तीन से हाथ मिलाए तो एक का गैप हो गया, और उसके बाद पांच से हम हाथ मिलाए तो एक का गैप हो गया। तो देखिए व्यक्ति तीन से हाथ मिला लिया, तीन तीन व्यक्तियों से हाथ मिला लिया, पहला व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति और ये तीसरा व्यक्ति, इन तीनों व्यक्तियों से हाथ मिला लिया और तीनों व्यक्तियों के बीच में गैप है, लगातार नहीं है। तो एक कॉम्बिनेशन क्या बन गया आपका, एक तीन पाँच का। अब देखिए फिर व्यक्ति दो से हाथ मिलाए, उसके बाद चार से हाथ मिलाए, एक का गैप हो गया, उसके बाद छः से हाथ मिलाए, एक का गैप हो गया, तीन व्यक्ति हो गया, एक दो तीन, तो एक कॉम्बिनेशन हो गया आपका दो चार छः का। अब फिर देखिए व्यक्ति एक से हाथ मिलाए, उसके बाद तीन से हाथ मिलाए, एक का गैप हो गया। अब एक व्यक्ति से मिला लिया, दो व्यक्ति से मिला लिया और सीधे उसके बाद छः से मिला ले, गैप हो गया, तीन व्यक्ति हो गया, एक दो और तीन। तो एक कॉम्बिनेशन ये संभव है, कौन सा, एक तीन छः का। उसके बाद व्यक्ति मिला ले एक से, एक के बाद चार से मिलाए, गैप हो गया, और चार के बाद छः से मिलाए, चार और छः के बीच में भी गैप हो गया, एक चार और छः, वन फोर और सिक्स। देखिए ये चार कॉम्बिनेशन है मित्रों, ये चार कॉम्बिनेशंस हैं। इन्हीं कॉम्बिनेशनों में मित्रों, इन्हीं संयोजनों में व्यक्ति हाथ मिला सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया चार कॉम्बिनेशंस, फोर कॉम्बिनेशंस। आप देखिए फोर किस ऑप्शन में दिया गया है, तो फोर आपका ऑप्शन बी में दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। Thank you.